नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल जीटोक्षी टेक्नेकल ओफ सिभल इंजिनेरिंग में दोस्तों आज में यूपी जल निगम में 2021 में निकलने वाली बर्तियों के वारे में आपको बताऊंगा जिसमें लवर 800 वैकेंजिस हैं जो एई और दिये हैं तो चलिए जल्दी शुरू करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं राज्य पेज लिए हैं सचिता मिसन इस्टेट वार्टर एंड सैनिटेशन डिपार्टमेंट के अंद्रगत ये वैकेंसिस हैं इसमें के इसका टेंडर निकला हुआ है 29 माई 2021 को ये निकला हुआ है पत्रांक नंबर इस पर लिखा हुआ है तो इसमें मैं आपको डिटेल पताता हूं दोस्तों इसमें पहला जो पोस्ट है वह अशिस्टेंट इंजिनियर की है जिसमें के एजुकेशन, कॉलिकेशन एंड एक्सपिजियंस में आपका 18 पोस्ट जो है वह इलेक्ट्रिकल और मेकेनिकल इंजिनियरिंग के लिए है इसमें के इसमें एम आई जो सेट्फिकेट है जो कोर्स है वो भी इसमें अलाव है इसके सैलनी की बात करें तो पचास हजार रुप पए मन्त आपकी ये सैलेरी इसमें होने वाली है तो अगले जो पोस्ट है वह हमारी सिविल इंजिनियरिंग के लिए है जिसमें के 182 civil engineering post इसमें दी गई है जिसमें इसमें भी आप B.Tec या फिर E.M.I. course पांगा गया है और इसमें एक चीज़ और आप देखेंगे नेचे आप एक चीज़ और देखेंगे तो candidates with two years experience in water sector will be given priority तो अगर किसी को किसी भी students को अगर two years का water sector में experience है तो उसे priority दे जाएगी इसकी बात करें तो इसकी भी salary पचास हजार रुपे मन्त ही है एकी तो अगली जो post है वो अमारी junior engineer की है जिसमें के 75 electrical mechanical engineering post है जिसमें diploma electrical mechanical इसमें मांग गया है और इसकी salary की बात करें तो 30,000 रुपे इसकी salary है per month 75 post है इसके लिए electrical mechanical के लिए तो अगला जो है वो हमारा civil के लिए है तो civil engineering के लिए diploma भगा गया है इसमें junior engineering के लिए इसकी salary की बात करें तो 30,000 रुपे पर month इसकी salary है और 525 इसमें post है तो इसमें नीचे आप देख सकते हैं degree holders in the relevant discipline can also apply तो इसमें degree holders भी apply कर सकते हैं ऐसा confirm नहीं है लेकिन प्रॉपर जब notice आएगा जब इसका form निकलेगा तो इसमें दिया हुआ होगा तो दोस्तों आपको मैं इसकी website पर लेके चलता हूँ तो दोस्तों अब देख सकते हैं ये इसकी official website है state water and sanitation mission hwsm.up.gov.in और यहां पर आपको एक toll free number दिया गया है अगर आपको अब भी कोई डाफ्ट है तो आप इस नमर पर call करके बात करके पूछ सकते हैं इसमें आपको बहुत सारी detail मिल जाएगी hwsm.up.gov.in दोस्तों इसी के साथ मैं मैं वीडियो को यहीं पर खतम करता हूँ और आपको कोई भी डाफ्ट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना एंड शेयर करना और मेरी चैनल को आपको मिल सकते हैं और वीडियो देखने के लिए बहुत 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 दन्यवाद है